Roman Reigns ने एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड बना दिया है WWE में। क्या है रिकॉर्ड, इसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। The fiend के WWE return को लेकर एक और shocking न्यूज निकल के सामने आ चुका है, उसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। Brock Lesnar के मैचेस का एक बहुत ही बड़ा सीक्रेट निकल के सामने आ चुका है, उसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। और भी बड़ी अपडेट्स होने वाले हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है भाई, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है WWE के पार्ट टाइमर सुपरस्टार्स के बारे में, जैसे कि Brock Lesnar, Goldberg वगैरह, इन सब के बारे में। तो गोल्डबर्ग और Brock Lesnar को अगर आप लोग WWE के टेलीविजन पर देखना चाहते हो तो आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा बैड न्यूज निकल के सामने आ चुका है, क्योंकि इस वक्त ट्रिपल एच WWE के क्रिएटिव टीम का हेड है। लेकिन माना ऐसा जा रहा है, रिपोर्ट निकल के सामने आ चुका है, जो the game triple H है वो नहीं चाहते हैं Brock Lesnar, Goldberg इन सबको WWE के शोज पर बुक करना। यानी कि WWE के जो पार्ट टाइमर सुपरस्टार्स है, यानी कि Brock Lesnar, Goldberg, John Cena भी इसमें इंक्लूड है, उनको जो ट्रिपल एच है वो WWE के शोज में बुलाना नहीं चाहते हैं, यानी कि उन्हें WWE में रिटर्न करते हुए देखना नहीं चाहते हैं। अब अगर ट्रिपल एच नहीं चाहते हैं तो भाई वो चीज होना मुश्किल ही नहीं, बिल्कुल नामुमकिन ही है। अब पता नहीं क्या कुछ होने वाला है, देखते हैं क्या होता है इन फ्यूचर WWE में। देखते हैं क्या Brock Lesnar, Goldberg, John Cena इन सब का रिटर्न होता है या फिर नहीं। रिटर्न तो होगा WWE में, जॉन सीना को इंक्लूड नहीं कर सकते क्योंकि जॉन सीना इस वक्त WWE में एक पार्ट टाइमर सुपरस्टार भी है और WWE का मेगा स्टार भी है। तो जॉन सीना तो आएंगे WWE में, Brock Lesnar भी आएंगे, लेकिन गोल्डबर्ग के बहुत ही ज्यादा कम चांसेस है। माना ऐसा जा रहा है जो ट्रिपल एच है वो गोल्डबर्ग को तो बिल्कुल भी रिटर्न नहीं करवाएंगे। अब देखते हैं क्या कुछ होता है। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है the fiend Bray Wyatt के बारे में। तो the fiend Bray Wyatt के रूमर्स आ रहे हैं कि वो WWE में रिटर्न करने वाले हैं, लेकिन एक बहुत ही बड़ा shocking न्यूज निकल के सामने आ चुका है। माना ऐसा जा रहा है जो ब्रे वायट का रिटर्न है वो होने वाला है एक तीसरे कैरेक्टर के साथ, यानी कि फींड का भी रिटर्न नहीं होने वाला है और ब्रे वायट खुद ब्रे वायट भी बनकर नहीं आने वाले हैं। तीसरा कोई कैरेक्टर WWE Bray Wyatt को देने वाले हैं, जैसे कि मिक फोले के तीन कैरेक्टर्स हुआ करते थे एक टाइम WWE में, तो माना ऐसा जा रहा है वैसे भी एक और होने वाला है ब्रे वायट के साथ, यानी कि ब्रे वायट अपने एक थर्ड कैरेक्टर में WWE में आने वाले हैं। अब देखते हैं क्या कुछ होता है। क्या लगता है आप लोगों को, क्या आप लोग फींड का रिटर्न देखना चाहते हो या फिर ब्रे वायट का, या आप लोग चाहते हो कि ब्रे वायट अपने थर्ड गिमिक में WWE में अपना रिटर्न करे? क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है the beast incarnate Brock Lesnar के बारे में। तो Brock Lesnar बहुत ही ज्यादा कमाल के सुपरस्टार है WWE में, लेकिन एक बहुत ही बड़ा सीक्रेट निकल के सामने आ चुका है बीस्टी बॉय Brock Lesnar का।
तो माना ऐसा जा रहा है जो WWE है वो बहुत सारे सुपरस्टार्स को अलाउ नहीं करता ब्रॉक लेसनर को ऊपर उठाने में, यानी कि जो भी सुपरस्टार ब्रॉक लेसनर के साथ मैच लड़ता है तो जो WWE है वो सुपरस्टार को ये कहता है कि तुम उस मैच में ब्रॉक लेसनर को ऊपर नहीं उठाने वाले हो। अब पता नहीं क्या रीजन, किस रीजन की वजह से WWE ऐसा कर रहा है, बट माना ऐसा जा रहा है जो WWE है वो अपने सुपरस्टार्स को जो कि ब्रॉक लेसनर को फेस करने वाले हैं उन्हें बता देता है कि तुम्हें मैच के दौरान ब्रॉक लेसनर को ऊपर नहीं उठाना है। हालांकि रोमन के साथ जब भी ब्रॉक का मैच हुआ है रोमन उसे समोअन ड्रॉप वगैरह देते रहते हैं, बट WWE के जो सुपरस्टार्स है यानी कि जो छोटे सुपरस्टार्स है उन्हें WWE ने ये कहा है कि ब्रॉक लेसनर को मैच के दौरान आप लोग ऊपर नहीं उठाएंगे। क्या कहना है आप लोगों का बीस्टी बॉय के इस सीक्रेट के बारे में? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है the youngest mister money in the bank in WWE history Theory के बारे में। तो कल एक बहुत ही बड़ा बैड न्यूज निकल के सामने आ चुका था जिसका ये कहना था कि थ्योरी अपने money in the bank briefcase को हारने वाले हैं, लेकिन फाइनली गुड न्यूज निकल के सामने आ चुका है थ्योरी के बारे में। तो माना ऐसा जा रहा है जो ट्रिपल एच है वो थ्योरी को बिल्कुल विंस मैकमैहन की तरह ही देख रहे हैं, यानी कि जो विंस मैकमैहन है उन्हें लग रहा था कि थ्योरी नेक्स्ट जॉन सीना है WWE में। तो माना ऐसा जा रहा है जो ट्रिपल एच है वो भी थ्योरी को ऐसा ही देखते हैं, यानी कि जो ट्रिपल एच है उसका भी यही मानना है कि थ्योरी नेक्स्ट जॉन सीना बन सकते हैं, नेक्स्ट WWE का मेगा स्टार बन सकते हैं। अब ये बहुत ही बड़ा बैड न्यूज, सॉरी बैड न्यूज कहां से आ गया, ये बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है थ्योरी के फैंस के लिए भी और WWE के फ्यूचर के लिए भी। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है एक और WWE return के बारे में। तो former NXT superstar Bronson Reed का WWE return होने वाला है, यानी कि ट्रिपल एच अब एक और NXT superstar का रिटर्न कराने वाले हैं जिसका कि नेम है ब्रॉन्सन रीड। अगर आप लोग NXT देखे होंगे तो आप लोग इस बंदे को जानते होंगे। मैं तो इसके बारे में जानता नहीं था, बट जब ये रिलीज हो गया तब इसके बारे में कुछ न्यूज आए, इसीलिए इसके बारे में थोड़ा बहुत मालूमात हुआ मुझे। तो इसका रिटर्न फिर से होने वाला है WWE में। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी है और ये जुड़ी हुई है ट्राइबल चीफ Roman Reigns के बारे में। तो Roman Reigns ने एक और रिकॉर्ड बना दिया है WWE में। समर स्लैम 2022 के शो में जो ब्रॉक लेसनर है वो अपने को इंट्रोड्यूस करते हैं माइक में, लेकिन जब ब्रॉक लेसनर माइक में खुद को इंट्रोड्यूस करते हैं उसके बाद ब्रॉक लेसनर रोमन की तरफ माइक को फेंकते हैं, जिसे Roman Reigns बहुत ही ज्यादा कमाल के तरीके से कैच करते हैं और ब्रॉक लेसनर को आंख भी मार देते हैं। तो इसी चीज को WWE अपने इंस्टाग्राम रील्स पर अपलोड करता है। इसमें जो लाइक्स आए हैं वो 1 मिलियन से ऊपर आए हैं। भाई 1 मिलियन व्यूज आना बहुत बड़ी बात है, लेकिन इस वीडियो पर 1 मिलियन लाइक से भी ऊपर आए हैं।
अब ये और रिकॉर्ड है Roman reigns का, क्योंकि ऐसा बहुत कम हुआ करता है कि WWE के किसी वीडियो पर 1 million से ज्यादा लाइक आए हों। तो Roman reigns ने एक और रिकॉर्ड बना दिया WWE में। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? ये रहा आज की एक अपडेट्स वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।